रैपर बादशाह के नए पोस्ट से मची इंटरनेट पर खलबली, लिखा, मैं वापस आऊंगा। रैपर बादशाह ने दुनिया भर में खूब नाम कमाया है। इतना ही नहीं, म्यूजिक इंडस्ट्री में रैपिंग सॉन्ग को एक नए मुकाम तक लेकर आए हैं। बादशाह अपने गानों को लेकर अक्सर सुर्खियों में छाए रहते हैं। हालांकि फिलहाल बादशाह के सुर्खियों में आने की वजह उनका एक पोस्ट है। दरअसल हाल ही में बादशाह को टेक्सास के डलास में किन्हीं वजहों से अपने शो को बीच में ही रोकना पड़ा। इन्हीं सब के बीच अब बादशाह का लेटेस्ट पोस्ट सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है, जिसमें वो फैंस से माफी मांग रहे हैं। साथ ही बादशाह ने डलास वाला कॉन्सर्ट बीच में रोकने की वजह का भी खुलासा किया है। जानिए पूरी बात। बादशाह ने डलास वाले कॉन्सर्ट को बीच में रोकने की वजह का खुलासा करते हुए कहा है कि डलास, आज जो हुआ उसकी वजह से मेरा दिल पूरी तरह से टूटा हुआ है और मैं निराश हूँ। प्रमोटर्स को तरीके से सब चीजों का ध्यान रखना चाहिए, खासकर एक बड़े शो के लिए, क्योंकि एक टूर में काफी मेहनत लगती है। जो अपनी मेहनत के पैसे से वो टिकट खरीदते हैं और क्रू के साथ भी यह गलत है जो एक टूर के लिए अपनी पूरी मेहनत लगा देते हैं। हम हफ्तों तक रिहर्स करते हैं, महीनों के प्लान बनाते हैं और इतना ट्रैवल करते हैं सिर्फ एक बेस्ट एक्सपीरियंस के लिए। म्यूजिक इंडस्ट्री में रिस्पेक्ट जरूर होनी चाहिए। एक आर्टिस्ट की जितनी रिस्पेक्ट होती है, उतनी ही क्रू और फैंस की होनी चाहिए। वहीं इसके आगे बादशाह ने अपने पोस्ट में फैंस से माफी भी मांगी। मैनेजमेंट टीम ने सभी चीजों को ठीक करने की कोशिश की थी, लेकिन हो नहीं पाया। बादशाह ने आगे अपने फैंस से कहा, मैं वादा करता हूं कि मैं वापस आऊंगा और अब बड़े, बेटल और बोल्डनेस के।